ब्रस्पतिवार की ब्रत कथा पुर्वक रहते हैं ब्रत करने की विधी ब्रस्पतिवार को सुर्योदे से पहले उठकर स्नानादी से निर्वित होकर भगवान ब्रस्पतिदेव का स्मरण करते हुए ब्रत का आरंब करना चाहिए उपासक को घर के किसी कक्ष में छोटा अत्वा बड़ा पूजा स्थल बना इसलिए स्नान के बाद पीले रंग के वस्तरधारन करने का विशेश महत बताया गया है पीले रंग के पुषू केले और पीले चंदन से भगवान ब्रस्पतिदेव की पूजा का विधान है ब्रस्पतिवार के वरत में उपासक को पूरे दिन में एक समय ही भूजन करना चा ब्रत करने वाले पुरुस्त ब्रस्पतिवार को दाड़ी वा सिर्के बाल ना कटाएं। ब्रत करने वाले पुजन करता था हर दिन करीबों की सहायता करता परंतु यह सब बाते उसकी रानी को अच्छी नहीं लगती थी वह ना ब्रत रखती थी ना किसी को एक पैसा भी दान देती थी वह राजा से भी ऐसा करने को मना किया करती थी एक समय की बात है राजा शिकार ख रहने लगी है सादू महाराज मैं इस दान और पुर्णे से तांग आ गई हूँ इस कारे के लिए तो मेरे पती देवी बहुत है अब आप ऐसी किरपा करें कि सारा धन नश्ट हो जाये तथा मैं आराम से रह सकूँ सादू रूपी ब्रिसपती देव ने कहा है देवी तुम ब बाबडी बाग वगीचे आधी का निर्मान कराओ तथा निर्धनों की कुवारी कनियाओं का विभा कराओ साथ ही यज्यादी करो इस परकार की करमों से आपके कुल का और आपका नाम पर लोग में सार्थक होगा एवन स्वर की प्राप्ती होगी परंदू रानी सादू की इन बातों से खुश नहीं हुई उसने कहा है सादू महराज मुझे ऐसे धन की आवशकता नहीं है जिसको मैं अन्ने लोगों को दान दे दू तता जिसको रखने और सम्हालने से ही मेरा सारा समय नस्ठ हो जाए सादू ने कहा है देवी यदि तुमारी ऐसी ही इक्षा है तो अपड़ा धोबी के यहां धुलने देना इस परकार साथ ब्रिस्पतिवार करने से तुमारा धन नष्ठ हो जाएगा यह कहकर सादू महराज रूपी ब्रिस्पति देव अंतर ध्यान हो गये रानी ने सादू के कहने के अनुसार साथ ब्रिस्पतिवार तक वैसा ही करने का बताय अनुसार कारे करते हुए केवल तीन बिस्पतिवार ही विदे थे कि उसकी समस्त धनसंपती नेश्ट हो गई भोजन के लिए दोनों समय परिवार तरसने लगा था सांसारिक भोगों से दुखी रहने लगा तो वह राजा रानी से कहने लगा कि हे रानी तुम यहाँ पर रहो मैं दूसरे देश चाता हूँ क्योंकि यहाँ पर मुझे सभी मुनुशित जानते हैं इसलिए मैं यहाँ से कोई कारे नहीं कर सकता मैं अब परदेश जा रहा हूँ वहां कोई ऐसा काम धंदा करूँगा शायद हमारे भागे बदल जाएं ऐसा कहका राजा परदेश चला गया वह वहां जंगल से लकड़ी काट कर लाता और शहर में बेशता इस तरह जीवन वैतित करने लगा इधर राजा के बिना रानी और दासी दोनों दुखी रहने लगी किसी दिन भूचन मिलता और किसी दिन जल पीकर ही रह जाती एक समय रानी और दासी ओंको साथ दिन तक बिना भूचन के ही वैतित करना पड़ा तो रानी ने अपनी दासी से कहा हे दासी यहां पास के नगर में मेरी बहन रहती है वह बड़ी ही धनवान है तो उसके पास जा और वहां से पास सिर बेज़र मांके ला जिससे कुछ समय के लिए कुजर हो जाएगा दासी रानी की बहन के पास गई रानी की बहन उस समय पूजा कर रही थी ब्रस्पतिवार का दिन था दासी ने रानी की बहन से कहा तो वैं बहुत दुखी हुई उसने उसे क्रोध भी आया वह लटकर रानी के पास गई और बोली है रानी आपकी बहुत ही धनी स्तिरी है वह छोड़े लोगों से बात नहीं करती मैंने उससे कहा कि कहा लेकिन उसने कोई भी उत्तर नहीं दिया मैं वापस चली आए रानी बोल दासी आये थी परंतु मैंने उससे बात नहीं की इससे बहुत दुखी होगी अता सुन और विश्लुम भगवान का पोजन समाप्त कर वे अपनी बहन के घर आयी और कहने लगी है बहन मैं ब्रसपादिवार का प्रत कर रही थी तुमारी दासी हमारे घर आयी थी परंतु तुमारे पास पांस सिर बेजर के लिए भेजा था रानी की बहन बूली बहन देखो ब्रसपति भगवान सब की मनोकामना पूर्ण करते हैं देखो शायद तुमारे घर में ही अनाज रखा हो यह सुनकर दासी के घर के अंदर गई और उसे एक घड़ा बेजर भरा हुआ मिल उसे बड़ी ही हैरानी हुई क्योंकि उसने एक एक बरतन देख लिया था उसने बाहर आकर रानी को बतलाया दासी अपनी रानी से कहने लगी है रानी देखो वैसे हमको जब आने नहीं मिलता तो हम रोज ही वरत करते हैं अगर इससे वरत की विदी और कथा पूछ ली जाया लेकिन उस दिन सिर नहीं दोना चाहिए ब्रसपतिवार के ब्रत में चने की दाल और मुनक्का से विश्नु भगवान का केले के विरिक्ष में की जड़ में पूजन करें तधर दीपक जलाबें उस दिन एक ही समय भूजन करें बोजन पीले खादे परदात का ही करें और कथ इस परकार करने से गुरु भगवान प्रसन होते हैं अन्य पूत्र धन देते हैं मनोकामना पूर्ण करते हैं ब्रत पूजन की विधी पतला का रानी की बहन अपने घर लोट गई रानी और दासी दोनों ने निश्य किया कि ब्रसपति देव भगवान का पूजन जरूर करें इस कारण बिरस्पतिरे भगवान प्रसंद थे एक साजन रखती के रूप में वे दो थालों में सुंदर पिला भोजन लेकर आए और दासी को दे कर बोले है दासी यह भोजन तुमारे और रानी के लिए है तुम दोनों करना दासी भोजन पाकर बड़ी प्रसंद हुई और र रानी जी भोजन कर लो रानी को भोजन आने के बारे में कुछ पता नहीं था इसलिए दासी से बोली जै तू ही कर क्योंकि तू ही वेर्थ में हसी उड़ाती है दासी बोली एक व्यक्ति भोजन दे गया है रानी कहने लगी वे भोजन तेरे लिए ही दे गया होगा तू ही भ हालों में भوجन दे कर गया है स्लिए मैं और आप दोनों gent भोजन करेंगी धोनों ने गुरू भवान को नमजकार करके भोजन प्राइडं़ कर दिया उसके बाद से प्रतेग व्रसपतिवार को गुरु भगवान का ब्रत और पूजन करने लगी, व्रसपति भगवान की किरपा से उसके पास धन हो गया, परंतु रानी फिर पहले की तरह से आलस से करने लगी, जब दासी बोली कि देखो राने, तुम पहले भी इसी प्रकार आल प्रामनों को दान दो, कुवा, तला, बाबडी, आधी का निर्मान कराओ, मंदिर, पार्शाला बनवाकर दान दो, कुवारी करन्याओं का बिभा कराओ, धन को शोपकारियों में खर्च करो, जिससे तुम्हारे कुल का यश्ष बड़े और स्वर को प्राप्त हो, और पित्र दासी की बात मानकर राणी ने इसी प्रकार से करने का प्रारम कर दिया, जिससे उसका काफी एश्ष फैलने लगा, एक दिन राणी और दासी आपस में विचार करने लगी कि ना चाने राजा किस देश में होंगे, उनकी कोई खोज ख़बर रही है, गुरू भगवान से उन दुख भुखने पड़े, राजपार छोड़कर उसे जंगल में आकर रहना पड़ा, जंगल से लकणियां काटकर उन्हें बेचकर गुजारा करना पड़ा, उसी समय उस जंगल में बिरस्पती देवेक साधू का रूफ धरन करके आए, और राजा के पास आकर बोले, हे लक पतनी ने ब्रस्पती देव के प्रती अपराद किया था, जिसके करन तुम्हारी यह सिती हुई है, अब तुम किसी परकार की भी चिंता मत करो, भगवान तुम्हें पहले से अधिक धन देंगे, देखो तुम्हारी पतनी ने ब्रस्पती वार का ब्रत प्रारंब कर दिया है अब तुम भी ब्रसपतिवार का ब्रत करके चने की डाल वा गुड जल से लोटे में डाल कर केले का पोजन करो, फिर कथा कहो या सुनो, भगवान तुम्हारी सब मनोकामना पूर्ण करेंगे, सादू को प्रसंद देखकर आजा, बोले है वरभू, मुझे लकडी बेचकर इतन कुछ भी मालूम नहीं है, सादू ने कहा, हे राजा, तुम किसी बात की चिंता मत करो, ब्रसपतिवार के दिन तुम रोजाना की तरह लकडियां लेकर शहर जाना, तुम्हें रोज से दुगना धन प्राप्त होगा, जिससे तुम भलिवाती भोजन कर लो, कि तता ब्रसपत पर्तम वह भोजन करती थी, बाद में अन्ने कोई काम करती थी, ब्राप्त बहुत दुखी थी, पतनी को बहुत समझाते, किन्त उसका कोई परणाम ना निकलता, भगवान के किरपा से ब्राप्त की इस तरीके कन्यात पन होई, वह कन्या अपने पिता के घर में बड़ी होने हो जाते हैं और लोटते से उनको बिनकर घर ले आती, एक दिन में वाली का सूप में उस सोने के जोग को फटक रही थी, तब ही उसकी मान ने देख लिया और कहा, हे बिटी, सोने के जोग, जोग को साफ करने के लिए सोने का सूप होना चाहिए, दूसरे दिन गुरुबार इस कन्या ने वरत रखा और ब्रसपती देव से प्रातना करके कहा, प्रभू, यदि मैंने सच्चे मन से आपकी पूचा की हो, तो मुझे सोने का सूप दे दो, ब्रसपती देव ने उसकी प्रातना सुविकार कर ली, रोजाना की तरह कन्या जोग फेलाती हूँ, स्कूल चल रहे थी, उस समय उस नगर का राजकुमार वहां से होकर निकला, इस कन्या के रूप और सोने के सूप में जो साफ करते देखकर वह कन्या पर मोहित हो गया, राजमेलाकवे बोजन और जलत आकर उदास होकर लेट गया, राजा को जब राजकुमार के अनजलत आगने का अचार मिला, तो मंतरियों के साथ वे अपने पुत्र के पास गया, और बोले, हे बेटा, तुम्हें ऐसा कौन सा कस्ट है, किसी ने तुम्हारा अपमान किया, या कोई और कारण है, मुझे बतलाओ, मैं वही करूँगा जिससे तुम्हें प्रसंता हो, राजकुमार ने अप ने पिता की बाते सुनी, तो मैं बोला, मुझे आपकी किरपा से किसी बात का दुख नहीं है, किसी ने मेरा अपमान नहीं किया, परन्तु मैं उस लड़की के साथ विवा करना चाता हूँ, जो सोने के सूप में जौ साफ कर रही थी, यह सुन राजा को आश्चर हो गया, औ कुछी दिन बाद, ब्रामन की कन्या का विवार राजकुमार के साथ संपन्ध हो गया, कन्या के घर से जाते हैं इस ब्रामन देपता की घर में पहले किभाती गरीभी का निवाश हो गया, अब भुजन के लिए भी आन्ने बड़ी मुश्किल से ही मिलता था, एक दिन दुख करने कि यहां आया और सभी हाल कहा पुत्री बोली है पिता जी आप माता जी को यहां लिवा लाओ बैं उन्हें वही बिती बतलाओंगी जिससे गरीबी दूर हो जाए ब्रामन देवता अपनी स्थ्री को साथ लेकर अपनी पुत्री के पास राजमल पहुचे तो पुत्री मां को समझाने लगी है मां तुम प्राते का लुटकर सब अर्थम स्नानादी करके विश्नु भगवान का फूचन करो तो सब दरित्ता दूर हो जाएगी परन्तों उसकी मां ने उसकी एक भी बात नहीं मानी हुए प्राते का लुटकर अपनी पुत्री का बचा हुआ वरत रखने लगी इस वरत के प्रभाव से उसकी मां बहुत ही धन्मान हो गई और ब्रसपती देवता के प्रभाव से स्वर को प्राप्त हुई वह ब्रामन भी सुक पूबक स्वर को प्राप्त हुआ इस तरह कहानी कहकर सादू देवता वहां से लोप हो गई दिरे दिरे सम भी कलेज दूर हो गया परंदो जब अगला गुरू बार आया तो वह ब्रस्पति बार का ब्रत करना भूल गया इस कारण ब्रस्पति भगवान नाराज हो गया उस दिन उस नगर के राजा ने विशाल यका आयरचन किया था उसने समस्त राजय में गोशना करवा दिदी कि लेकिन लकड़हरा कुछ देर से पोचा इसलिए राजा उसको अपने साथ महल में ले गया जब लकड़हरे को भोजन करा रहे थे तो रानी की दिस्टी उस खोटी पर पड़ी जिस पर उसका हार लटका हुआ था उसे हार खोटी पर लटका दिखाई नहीं दिया रानी को न अंगल में मिला था ततकाल ब्रसपती देव सादू की रूप में प्रकट होए और उसकी दशा को देखकर कहने लगे अरे मुर्क तुने ब्रसपती देवता की कथा नहीं करी इसी कारण तुझे ये दुख प्राप्त हुआ है अब चिंता मत कर ब्रसपती वार के दिन जेल ख जेल खाने में बंद किया है वह निर्दोश है वह राजा है उसे छोड़ दो रानी का हार खूटी पर लटका हुआ है अगर तु ऐसा नहीं खरेगा तो मैं तेरे राजी को नश्च कर दूँगा राजा प्राते काल उठा और खूटी पर हार टंगा देकर लकड़ारे को बुलाकर शमा मांगी तथा राजा के योगे सुंदर वस्त राभूचन भेटकर उसे विदा कर दिया गुरु देव की आगया के अनुसार राजा अपने नगर को चल दिया राजा जब नगर के निक ने खबर सुनी कि राजा आ रहे हैं तो उसने अपनी दासी से का हे दासी देख राजा हमको कितनी बूरी हालत में छोड़ गयते हैं वह हैं अमारी ऐसी हाला देखकर लोट ना जाए इसलिए तु दरवाजे पर खड़ी हो जा राणी के आगया के नुसार दासी दरवाजे पर खड़ी हो गई जब राजा आये तो उसे अपने साथ महल में लिवाल आये तब राजा निकरोध करके अपनी तलवार निकारी हो पूछने लगे बताओ यह धन तुमें कैसे प्राप्त हुआ तब रानी बतलाया कि हमें यह सब धन ब्रस्पति देव के प्रभाब से प्र कि चलो अपनी बहन की यहां हो आवें इस तरह का निश्यक का राजा घोड़े पर सवार अपनी बहन की यहां चल दिया मार्ग में उसे देखा एक कुछ आदमी एक मुर्दे को लिए जा रहा है उसे रोक कर राजा कहने लगे अरे भाईयों मेरी ब्रस्पतिवार की कथा सु राजा आगे बढ़ा और चलते चलते शाम होगी आगे मर्ग में एक किसान खेत में हल चलाता हूँ मिला राजा उसे बोला अरे भाईया तू मेरी ब्रस्पतिवार की कथा सुन लो किसान बोला जब तक मैं तेरी कथा सुनूगा तब तक चार हरया जोत लूँगा जा अपनी पुछा बेटे ने सभी हाल बता दिया बुढ़िया दोड़ी दोड़ी उस घुर सवार के पास आई और बोली गी मैं तेरी कथा सुनूगी तू अपनी कथा मेरे खेत पर ही चल कर कहना राजा ने लोटकर बुढ़िया के खेत पर जाकर कथा कही जिसे सुनते हैं उसके बैल खड़े हो गया तथा किसान के पेट का दर्द भी ठीक हो गया राजा अपनी बहन के घर पहुच गया बहन ने भाई की खूब महमान नवाजी की दूसरे रोज प्राते का राजा जागा हुए देखने लगा कि सब लोग भोजन कर रहे हैं राजा ने अपनी बहन से पूचा कि ऐसा कोई मनुष्य है जिसने भोजन नहीं किया हो जो मेरी बिरस्पतिवाय की कथा सुन ले तो बहन बोली है भाईया यह देश ऐसा ही है पहले ही हाँ कि लोग भोजन करते हैं बाद में अन्ने कोई काम करते हैं अगर पड़ोस में कोई हो तो मैं देखाती हूँ ऐसा का क बहन देखने चले गई पर उससे कोई ऐसा वैक्ति नहीं मिला जिससे उसने भोजन ना किया हो वह एक कुमार के घड़ गई जिसका लड़का विमार था उसे मालू हुआ कि उसके हाँ तीन दिन से किसी ने भोजन नहीं किया रानी ने अपने भाई को कथा सुनने के लिए यार हो जाओ राजा की बहन अपनी सास से अपने भाई के साथ जाने की आगया मांगने लगी सास बोली चली जा परंतु अपने लड़के को मत ले जाना क्योंकि तेरे भाई को कोई संतान नहीं होती बहन ने अपने भाई से कहा हे भाईया मैं तो चलूंगी परंतु कोई बालक नहीं जाएगा राजा ने कहा जब कोई बालक नहीं चलेगा तो तुम जाकर क्या करोगी दुखी मन से राजा अपने घर को लोट आया राजा ने रानी से कहा हम नहीं संतान है इसलिए कोई हमार तेरी रानी गर्व बती है, राजा को यह जानकर बड़ी खोशी हुई, नवे महीने रानी के गर्व से एक सुन्दर पुत्र पैदा हुआ, जब राजा की बहन ने यह सुब समाचार सुना तो बहुत खुश हुई और बधाई लेकर अपने भाई के हैं आई, तब ही रानी ने पढ़ता है, अत्वा सुनता है और दोसनों को सुनाता है, ब्रस्पती देव उसकी सभी मनोकामनाई पूर्ण करते हैं, ब्रस्पती देव उनकी सदेव रक्षा करते हैं, जो संसार में सदभावना हुआ सच्चे हृदय से ब्रस्पती देव का पूजान करते हैं, उसकी सभ कार ब्रिस्पतिवार की कथा समाप्थ हुई